साइकिल चलाना हर उम्र के लोगों को पसंद है। बच्चों के लिए यह मनोरंजन का साधन है, कुछ लोगों के लिए यह फिट रहने का ज़रिया, तो कुछ लोगों के लिए यह यातायात का साधन है, तो बहुतों के लिए यह रोज़गार का साधन है। तो किसी न किसी रूप में साइकिल हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है। साइकिल यातायात की दुनिया का बहुत ही प्रसिद्ध, किफ़ायती और पर्यावरण के अनुकूल साधन है। ऐसा कहना ज़्यादा सही है कि यातायात की दुनिया का यह अब तक का सबसे अच्छा आविष्कार है। इसको चलाने से कोई प्रदूषण नहीं होता है, साथ ही साथ यह एक बहुत ही अच्छा व्यायाम भी है जिससे शरीर के सारे अंगों की कसरत हो जाती है। नमस्कार, मैं हूँ निशा। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि आज हमारी चर्चा का विषय क्या है। आज हम साइकिल के रोचक इतिहास को जानते हुए देखेंगे कि इसके आविष्कार से लेके इसके आधुनिक स्वरूप के बनने तक इसमें क्या-क्या बदलाव आए और बहुत सारे आविष्कारकों का इसमें क्या योगदान रहा। साइकिल एक प्रसिद्ध खेल भी है। पहली साइकिल रेस 1868 में पेरिस में हुई थी और इस रेस के विजेता ने लकड़ी की साइकिल चलाई थी जिसमें रबर के ठोस टायर लगे हुए थे। लेकिन अब तो कई अत्याधुनिक स्पोर्ट्स साइकिल्स उपलब्ध हैं। साइकिलिंग ओलंपिक खेलों का भी हिस्सा है। पहले ओलंपिक्स में तो केवल रोड रेस ही शामिल थी, लेकिन अब तो ट्रैक साइकिलिंग, माउंटेन बाइकिंग और कई अन्य तरह की साइकिलिंग ओलंपिक्स में शामिल हैं। अब तो अलग-अलग रेसेस के लिए अलग-अलग साइकिल उपलब्ध है, पर इस तरह की अत्याधुनिक साइकिलें बनने तक सैकड़ों साल लग गए और कई आविष्कारकों का योगदान रहा। एक महान दार्शनिक प्लेटो ने कहा था कि हमारी ज़रूरतें ही असली निर्माता होंगी, और एक इंग्लिश प्रोवर्ब भी है कि necessity is the mother of invention, और यही प्लेटो की कही हुई बात साइकिल के आविष्कार में भी लागू होती है। साइकिल के आविष्कार के पीछे एक दर्दनाक कहानी भी है। 1815 में इंडोनेशिया के माउंट तंबोरा में ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। राख और सल्फर डाइऑक्साइड के बादल बन गए। सूरज की रोशनी धरती पर बहुत कम पहुंचने लगी और जिसके कारण वातावरण बहुत ठंडा हो गया। 1816 के साल को तो बिना गर्मियों का वर्ष कहा जाता है। वातावरण बहुत ठंडा हो जाने के कारण फसलें नहीं बढ़ पाईं और सूखा पड़ गया और बहुत सारे जानवर भूख के कारण मरने लगे। उस समय मोटर गाड़ियां और स्वचालित वाहन नहीं थे। लोग लंबी लंबी दूरियां चला करते थे या फिर यातायात के लिए घोड़ों का या फिर घोड़ा गाड़ी या बैलगाड़ी का उपयोग करते थे। 1816 के सूखे के कारण घोड़ों की संख्या में बहुत कमी आ गई, तो जर्मनी के एक सिविल कर्मचारी बैरोन कार्ल वॉन ड्रेज ने इसके विकल्प के रूप में एक मशीन बनाने की सोची और इसी प्रयास में 1817 में उन्होंने पहली मानव संचालित मशीन बना डाली। जर्मनी में इस मशीन को लॉफ मशीन कहा जाता था, जिसका मतलब होता है दौड़ने वाली मशीन। इंग्लिश में इसे ड्रेजीन, फ्रेंच में इसे ड्रेजियन और वेलोसिपीड नामों से जाना जाने लगा। लेकिन इसकी सवारी घोड़े की सवारी करने जैसी मज़ेदार नहीं थी और आप देख सकते हैं कि यह अभी की साइकिल से कितनी अलग है। सवार इसमें बैठ के इसे पैरों से ही आगे की ओर को धकेलता था और पैरों से ही इसे रोका करता था, जैसे कि आपने आजकल बच्चों की बैलेंसिंग बाइक को देखा होगा। इसमें दो लकड़ी के पहिए एक लकड़ी के फ्रेम में ही जुड़े होते थे और इसमें लकड़ी का ही हैंडल होता था। यह साइकिल यातायात के तो काम नहीं आ पाई, लेकिन उच्च वर्गीय लोगों के लिए मनोरंजन का एक साधन बन गई और हॉबी हॉर्स के नाम से प्रसिद्ध हो गई। लंदन के डेनिस जॉनसन ने हॉबी हॉर्स को खरीदा और 1818 में इसमें संशोधन करके अपना एक नया मॉडल बना डाला। इसमें लकड़ी का ही फ्रेम होता था, लेकिन यह हॉबी हॉर्स की तरह सीधा ना होकर के सांप के आकार का थोड़ा टेढ़ा होता था, जिससे कि इसमें सीट तो नीचे होती थी, लेकिन हॉबी हॉर्स की तरह से ही बड़े पहिए लगाए जा सकते थे। इसमें पहिए लकड़ी के होते थे और उसके चारों ओर लोहे की एक परत लगी होती थी। लगभग 1860 में स्कॉटलैंड के एक लुहार क्रिक पैट्रिक मैकमिलन ने एक साइकिल बनाई थी जो कि ट्रेडल की कार्यप्रणाली से चलती थी। इस तरह की ट्रेडल साइकिल में पैडल्स पिछले पहिए से एक रॉड के द्वारा जुड़े हुए होते थे और पैडल्स की दोलन या ऑसिलेटरी गति पिछले पहिए को घूर्णीय या रोटरी गति प्रदान करती थी। इस तरह का ट्रेडल मैकेनिज्म पैर से चलने वाली सिलाई मशीन और पावर हैक्सो में भी यूज़ होता है। फ्रांस के एक इंजीनियर पियर लालमेंट ने किसी को हॉबी हॉर्स चलाते हुए देखा था और जिसे देखते ही उनको इसमें पैडल लगाने का विचार आया और उन्होंने अपनी एक पैडल वाली साइकिल बना डाली और 1866 में उन्होंने अपनी इस पैडल वाली साइकिल का यूएस पेटेंट भी फाइल कर लिया था। इसमें पैडल्स आगे के पहिए में जुड़े हुए थे। फ्रांस के ही एक लोहार मिशो ने इसमें कुछ बदलाव करके एक दूसरी पैडल से ही चलने वाली साइकिल बनाई थी। इसमें भी पैडल्स आगे वाले पहिए से जुड़े हुए थे,
लेकिन साइकिल का फ्रेम और दोनों पहिए लोहे के बने होते थे।
जो कि सवार को एक हड्डियाँ हिला देने वाला अनुभव दे देता था और इसीलिए यह साइकिल बोन शेकर के नाम से जानी जाने लगी। अठारह में अमेरिका के विलियम वान एंडन ने साइकिल के लिए फ्री व्हील का आविष्कार किया था। उन्होंने अपनी साइकिल के आगे वाले पहिए में फ्री व्हील जोड़ दिया था, जिसके कारण पेडलिंग रोक देने पर भी साइकिल अपनी गति से आगे बढ़ती जाती थी। 1870 में इस बोन शेकर को संशोधित करके एक बड़ी ऊँचे पहिए वाली साइकिल बना दी गई, जिसमें कि अगला पहिया काफ़ी बड़ा होता था और इसी में पैडल्स जुड़े हुए होते थे। पैडल्स के एक चक्कर पूरा कर लेने पर यह बड़ी परिधि वाले पहिए की वजह से साइकिल इस बड़ी परिधि वाले पहिए के बराबर दूरी तय कर लेती थी।
इंग्लैंड में इस साइकिल को पेन्नी फार्थिंग कहा गया। पेन्नी का मतलब होता है अंग्रेज़ी सिक्का और फार्थिंग का मतलब होता है इस सिक्के का चौथाई भाग। यानी कि इस साइकिल में अगला पहिया तो काफ़ी बड़ा होता था, जबकि पिछला पहिया बहुत छोटा होता था और पैडल अगले पहिए में जुड़ा होता था। यह साइकिल काफ़ी तेज गति से चलती थी, लेकिन काफ़ी असुरक्षित थी। इसमें सवार का द्रव्यमान केंद्र काफ़ी ऊँचा और आगे की ओर को खिसक जाता था, जिससे साइकिल बड़ी ही आसानी से असंतुलित हो जाती थी। इसमें रबर के ठोस टायर लगे होते थे और सवारी को और आसान बनाने के लिए रबर के खोखले टायरों का भी उपयोग होने लगा। 1888 में आयरलैंड के जॉन बॉयड डनलप ने पहला हवा से भरा यानी कि न्यूमेटिक टायर बनाया था, जिसका कि साइकिल में काफ़ी उपयोग होने लगा। हालाँकि 1845 में ही रॉबर्ट विलियम थॉम्सन ने इन न्यूमेटिक टायर्स का आविष्कार किया था और इनको पेटेंट भी करा लिया था, लेकिन कुछ व्यवहारिक कारणों से यह उपयोग में कभी भी नहीं आ पाए। इसी दौरान तीन पहियों वाली ट्राईसाइकिल का विकास हुआ था। 1876 में आयरलैंड के एक प्रोफेसर विलियम बाइंडॉन ब्लड ने एक तीन पहियों वाली साइकिल ड्यूबलिन ट्राईसाइकिल बनाई थी, जिसको पेटेंट भी कराया था और इसे मुख्यतः औरतें और बूढ़े लोग उपयोग करते थे, क्योंकि यह दो पहियों वाली साइकिल की तुलना में काफ़ी सुरक्षित थी। 1880 के अंत तक चेन से चलने वाली सुरक्षित साइकिल बाजारों में आ गई। इनमें पहियों के आकार, पैडल की स्थिति और इनकी औसत ऊंचाई के कारण चालक दुर्घटना के कम शिकार होते थे। ये सुरक्षित इसीलिए थी क्योंकि यह बहुत ऊँची नहीं थी और इस पर बैठ पाना आसान था। इस पर बैठ करके सवार बड़ी आसानी से ज़मीन को भी छू पाते थे, जिससे साइकिल को चलते हुए रोक पाना भी बहुत आसान था। इसमें पैडल्स फ्रेम के पिछले भाग में जुड़े हुए होते थे, जिससे कि यह अगले पहिए से दूर होते थे और हमारे पैर अगले पहिए से सुरक्षित रहते थे। इन साइकिल्स में छोटे-छोटे संशोधन और बदलाव करके आधुनिक साइकिल्स का स्वरूप सामने आया है। तो आज हमने साइकिल के इतिहास को तो जाना ही, साथ ही साथ यह भी जाना कि इसके आविष्कार और विकास का श्रेय किसी एक व्यक्ति को नहीं दिया जा सकता है। सैकड़ों सालों के आविष्कार और बदलावों के बाद इसका आधुनिक स्वरूप सामने आया है। अगले वीडियो में हम साइकिल और साइकिलिंग से जुड़े हुए विज्ञान को विस्तार से समझेंगे। धन्यवाद।